हेलो फ्रेंज वर्कम बाक टू माई चैनल शोनलुक्स में आप सब का स्वागत है तो आज का जो हमारा प्रोड़क्ट है इस वीडियो में जिसके बारे में हम बात करेंगे वह है लिप ग्लॉस लिप ग्लॉस बहुत पहले ट्रेंड में थे बट अब उसका ट्रेंड दुबार करके इसके अंदर ये टाइट्स ओ लिप कलर इसके अंदर इंट्रिद्यूस करें हैं तो जानते हैं कि लिप ग्लॉस अलग अलग वराइटी में हर एक ब्रैंड रिलीस करता है बट अभी जो ट्रेंड आया है वो रहने की तरफ से आया है वीडियो की बीच में मैं यह बोल रही हूँ पर बोलना बहुत ज़रूरी है तो आगे के वह बताऊंगी और उससे पहले अगर आपने इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं कर रहा होगा तो प्लीज इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए अब स्टार्ट करते हैं इस करते हैं हम इस प्रॉड़क को प्रॉड़क की पाकेजिंग तो आपने देख ली है जब हम इसे ओपन करते हैं एक छोटा सा क्यूट सा चोटा सा मिनी बॉटल इसके अंदर है ट्रांस्पेरेंट बॉटल है जिसमें की आप देख पाएंगे कि शेड कॉन सा है सो बात करते हैं कि इस प्रॉड़क का प्राइस कितना है इस प्रॉड़क का प्राइस है 3.50 रुपीज मैंने अमाजन से परचेस किया है आप टाइम तो टाइम किसी भी एकॉमर्स वेबसाइट से परचेस कर सकते हैं डिसकाउंट भी अवैलेबल कर सकते हैं बट अभी का ज तो वहां पर brand क्या-क्या state कर रहा है? वह यह state करते हैं कि product जो है non sticky है और long lasting moisturize करता है और उसके बार non drying formula है और easy to carry है इसमें से easy to carry वाली बात तो बिल्कुल ठीक है और भीकेस बॉटल बहुत छोटी है आप कहीं पे भी से ले जा सकते हैं कि बाखी की बात है कि मौस्तिराइज करता है जघी करता है और बात मैं इस प्रोड़क को यूज किया है तो उसकी फीचर में आपको बादमें बताऊंगी तो पहले इस product को मैं nude lips पे कुछ भी apply नहीं कर रखा है, तो पहले इसे apply करेंगे, उसके बाद इसे lipstick के साथ apply करेंगे, तो start करते हैं, तो अब हम सबसे पहले अभी lips पे कुछ apply नहीं कर रखा है, अब इसे apply करके देखते हैं, without lipstick ये किस तरीके का texture देता है, direct lip gloss apply करके करते हैं कुछ इस टाइप का आप इसे देख पाएंगे तो अब हम पहले से अपलाए करेंगे मैंने इस प्रोड़क को ले लिया है थोड़ा सा अब आप अप मेरे लिप्स पर देख सकते हैं विदाउट लिप्स्टिक किस फरीके का लग रहा है आपने लिप्स पे देख लिया है अब मैं इसे वाइप करके अब मैं इसे इस न्यूड लिप्स्टिक के साथ यूज करूँगी और फिर चेक करते हैं फिर यह कैसा लगता है अब हम इसको लिप्स्टिक के ओपर ट्राइ करेंगे किस तरीके से लगता है मैं बहुत कम लेना चाहूंगी यह भी टिंटेड लिप्बाम है लिप्ग्लॉस है मैंने बहुत करीब का शेड लिया है इससे माच करने के लिए पीच इसको मैंने एक न्यूड लिप्स्टिक के साथ मैंने अपलाए कर लिया है बहुत क्लोज शेड लिया था ताकि एक अच्छा लूक आ सके तो आप देख पा रहे होंगे लिप्स्टिक के ओपर यह किस तरीके का दिखाई देता है जो स्टेटमेंट ब्रैंड में दिया है नॉन स्टिकी प्रॉड़क्ट है और लॉग लास्टिं है तो नॉन स्टिकी तो मैं कह सकती हूँ यह बिलकुल स्टिक नहीं करता है प्रॉड़क्ट लिप्स्टिक्ष अगर आप ऐसे करेंगे जैसे पहले कि लिप-ग्लॉस होते थ यह प्रोड़क्ट उस तरीके का नहीं है और जब आप कुछ खा लेते पी लेते ओवेसली लिप्स्टिक भी चली जाती है कुछ तो लिप ग्लॉस भी चला जाता है लोंग लॉस्टिंग मस्चराइजर जो है आपके लिप्स जब यह लिप ग्लॉस हर जाएगा उसके बाद भ झालब आपको दिखिशे जो ब्रैंड जो कहा है वह बिल्कुल परफेक्ट है इसकी शाइन की बात करें तो बहुत मिनिमलिस्ट शाइन है जैसे कि बहुत भडकीला इसका शाइन नहीं है जितना होना चीए उतना इसके जो टाइम पे जी चोईन होना चीए बीके जाद क्वांटिटी भी उसका थोड़ा उतना ज्यादा कर दीजिए बहुत कम क्वांटिटी है और प्राइस बहुत हाई है इस प्रोड़क का आपको रिकमेंड करूंगी अगर आपको लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं बहुत अच्छा है जितने भी स्टेटमेंट ब्रांड न आप रिकमेंड की आप रेने का ये प्रोड़क्ट यूज करें और अच्छा लगी इस चैनल को रोग दीजिए तो अब हम इस वीडियो के एंड में आ चुके हैं रेने का लिप ग्लॉस का प्रोड़क्ट का रिव्यू बहुत अच्छा रा अगर आपको ये रिव्यू अच शेयर करी है वो भी अच्छी लगी हो तो प्लीज इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा साथ ही साथ आगे की वीडियो के लिए इस चैनल से जुड़े रहेगा और अपने फ्रेंड्स को भी जरूर शेयर करेगा अगर आपको ये मेरा कंटेंट आया हो तो